सब्सक्राइब तो मैं चैनल की वज़े से पूरी दुनिया में ख्याती पाने वाली माइल्स मिल्स ने अपनी एक तुर्की की यात्रा के समय यह हैलान कर दिया था कि वेह जल्दी ही इसलाम कबूल करेंगी और इसके बाद ही उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट इंस्टाग्राम पर हज़ाब पहने हुए अपना एक फोटो भी पोस्ट किया था फिर कुछ समय बाद में इंस्टाग्राम पर दुबारा उन्होंने पहला कलमा पढ़ते हुए एक वीडियो भी पोस्ट किया है जिसे सच्चे दिल से पढ़ने पर दुनिया का कोई भी इंसान मुसल्मान बन जाता है आपको बता दें कि ऐसा करते ही इनकी चर्चा सोशल मीडिया में तेजी से होने लगी है बता दें तुर्की के मशूर होरिया समाचार पत्र बेला माई के हवाले से बताया गया है कि सब कुछ इतना ज्यादा पसंद आया कि उन्होंने आखिर में इसलाम धर्म कुबूल करने का फैसला कर लिया आलाकि यह सब कुछ तब हुआ जब वो इसलाम के बारे में और जानकारियां बटोरने की कोशिश कर रही थी तब उसी दोरान न्यूजीलेंड में दो मस्जिदों पर हमले की उस बड़ी घटना को जो अभी कुछ दिन पहले घटी है उन्होंने इसका कड़े शब्दों में रोश्ट जताते हुए ही उसी दोरान उन्होंने अपने मुसल्मान बन जाने का भी ऐलान कर दिया था जिससे सारी दुनिया में उनके बारे में काफी चर्चा हुई थी दोस्तों यह विवरन नाही माने की दुनिया भर में आज मुसल्मान परिशान है और तरह से उनको परिशान किया जा रहा है बावजूद इसके भी इसलाम सबसे तेजी से फैलता हुआ धर्म बन गया है क्योंकि जितना इस धर्म के खिलाफ बातें कही जाती है या नफरत फैलाई जाती है उससे कई गेर मुसलिम लोगों में इस बात की इच्छा प्रमल हो जाती है कि आखिर इस धर्म में ऐसा क्या है फिर वो इस धर्म के बारे में अधियान करके मुसल्मान बन जाते है आपकी इस खबर के बारे में क्या राय है कमेंट करके जरूर बताए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद